त्रिस्तरीय panchayatchunav के अंतिम और चतुर्थ चरण में लोहरदगा के तीन प्रखंडों में मतदान होना है। इसको लेकर सारी तैयारियां पूरी हो चुकी है। लोहरदगा के कैरो, लोहरदगा और भंडरा प्रखंड में तीन सौ पच्चीस मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें तीन सौ अट्ठासी पदों के लिए मतदान किए जाएंगे। सभी पोलिंग पार्टियों को बूथों के लिए रवाना किया जा रहा है। कैरो प्रखंड में मतदान केंद्रों की संख्या छिहत्तर है, जहां मतदाताओं की संख्या उनतीस हजार आठ सौ बयासी है। वहीं लोहरदगा प्रखंड में कुल मतदान केंद्रों की संख्या एक सौ पैंतीस है, जहां कुल मतदाता पचास हजार आठ सौ तेईस है, जबकि भंडरा प्रखंड में कुल मतदान केंद्रों की संख्या एक सौ चौदह है, जहां कुल मतदाता चौवालीस हजार आठ सौ चौंतीस है।
भंडरा और लोहरदगा में जो कल इलेक्शंस होने वाले हैं उसका हम लोग डिस्पैच कर रहे हैं। तीन सौ पच्चीस हमारे बूथ्स हैं जिसमें हम लोग आज अपनी पोलिंग पार्टीज भेज रहे हैं। हमारे सभी सेक्टर मजिस्ट्रेट, सभी पुलिसकर्मी आ चुके हैं, हमारे पोलिंग पार्टीज के मेंबर्स भी आ चुके हैं। वो अपनी सामग्रियां चेक कर रहे हैं, मतपत्र चेक कर रहे हैं। और जिस तरीके से हम लोगों ने पिछली दो डिस्पैच बहुत ही जल्दी और बहुत ही एफिशिएंटली हमारे एडमिनिस्ट्रेशन ने मैनेज किया था, आज भी हम लोग यही प्रयत्न करेंगे। और कल भी टचवुड जो हमारी पोलिंग है बहुत ही शांतिपूर्वक होगी।
स्तरीय panchayatchunav को लेकर के महिलाओं महिला मतदान कर्मियों की भी ड्यूटी लगाई गई है। जिस तरह से यहाँ पे महिलाओं में उत्साह है, क्योंकि ये महिलाओं को सम्मान देने की बात है निर्वाचन आयोग की ओर से। हमारे साथ में कुछ महिलाएं हैं, हम उनसे बात करते हैं, हम उनसे जानते हैं कि उन्हें कैसा फील कर रहे हैं। आ, मैम, आ, आपको इस बार बनाया गया है महिलाओं को, तो कितना सम्मान मिल रहा है, इसको छोड़ दीजिए।
इस बार हमें फाइनली मतलब कि पूरे महिलाओं को मिला है, तो अच्छा लग रहा है ये देख करके कि हम सारे महिलाओं को एक बूथ में चारों महिलाएं हैं, तो इस तरह से हम लोग एक दूसरे का अच्छा से मेल मिलाप करके चलेंगे। और काफ़ी ये हम लोग के लिए अपॉर्चुनिटी अच्छी है कि हम लोग को फाइनली जेंट्स के साथ में हमेशा मिलना चाहिए, पर नहीं मिल करके हम सब लेडीज़ हैं, इसके लिए हम बहुत उत्सुक भी है काम करने के लिए और हम बहुत अच्छा से काम करना चाहेंगे और अपना बेस्ट देना चाहेंगे और हमें हम बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, यही कहना चाहेंगे। धन्यवाद।
जैसा इन्होंने कहा कि इन्हें बहुत उत्साह है और ये जो अपना बेहतर है वो समय देंगे। हम अपने दर्शकों को बता दें कि लोहरदगा प्रखंड के लिए छत्तीस और भंडरा प्रखंड के लिए बारह ऐसे बूथ बनाए गए हैं जिसमें सिर्फ महिला मतदान कर्मी ही लगाया गया है। अमित वर्मा, kashish news, लोहरदगा।
रामगढ़ में panchayatchunav का आखिरी चरण शुक्रवार को होना है। इसके लिए मतदान कर्मी बूथों के लिए रवाना हो रहे हैं। जिले के मांडू प्रखंड में चौथे चरण के लिए मतदान होना है।
ताकि जो है वो मतदान कर सके।
वहीं मतदान केंद्रों पर भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं।
तो मतदान केंद्र जो है चौथे चरण के लिए राम चौथे चरण के वोटिंग है वो कल होने वाली है। ऐसे में बात रामगढ़ जिले की कहें तो मांडू प्रखंड में मतदान होना है। इसको लेकर आप देखिएगा तो तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। जो पोलिंग एजेंट हैं वे उनको लगातार बूथों पर भेजा जा रहा है उन, उन पूरे सामान साजों के साथ, ताकि जो है वो मतदान कर सके। तो दोपहर तक जो है ये सारे लोग अपने अपने मतदान केंद्र पर पहुंच जाएंगे। अगर बात करें तो चार सौ छब्बीस मतदान केंद्र जो है चौथे चरण के लिए रामगढ़ जिले में बनाए गए हैं और उम्मीदवारों की संख्या को देखें तो पाँच सौ छह जो पद है पंचायती चुनाव में और उसमें नौ सौ चौरासी उम्मीदवार अपने किस्मत का फैसला करेंगे। तो इस तरह से देखा जाए तो खासकर चूंकि जो अति संवेदनशील या संवेदनशील बूथ पर है उसके लिए भी पर्याप्त संख्या में दंडाधिकारी सहित पुलिस बल की तैनाती की गई है ताकि जो है panchayatchunav शांतिपूर्ण माहौल में किया जा सके। हालांकि रामगढ़ के परिप्रेक्ष्य में देखें तो बहुत सुखद पहलू लगा रहा है कि पहले चरण में साठ परसेंट वोटिंग रही है, जबकि तीसरे चरण के वोटिंग की संख्या लगभग दस परसेंट का ज़्यादा इजाफा हुआ है। तो ये बता बता रहा है कि मतदाताओं में लेकर मतदाताओं में खासकर काफ़ी उत्साह है। अगर बात करें तो लगभग एक लाख साठ हज़ार मतदाता कल जो है मांडू प्रखंड में अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। हमारे साथ रामगढ़ डी सी हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह की तैयारियां कर ली गई हैं और कल क्या व्यवस्था रहेगा।
रामगढ़ जिले में कल चौथे चरण और आखिरी चरण में मांडू प्रखंड में जिला परिषद, वार्ड, मुखिया और पंचायत समिति सदस्य चार पदों के लिए मतदान होने हैं, जिसके लिए जिला प्रशासन की तरफ से सारी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। हम लोग प्रतिबद्ध हैं कि पिछले दो चरण की तरह इस बार भी चुनाव को निष्पक्ष और शांतिपूर्वक संचालित कराएं।
तो एक तरह से देखा जाए तो शांतिपूर्ण मतदान करने के लिए जो है प्रशासन चाक चौबंद व्यवस्था के साथ तैयार है। ऐसे में कल जो है मतदान होना है और उसके बाद इकतीस तारीख के बाद जो है परिणाम आएगा और उस दिन के बाद पता चलेगा कि आखिर क्षेत्र में जनता ने किसे अपना सिरमौर चुना है और किसे अपना बहुमूल्य मत देकर जो है विजयी बनाया है। kashish news के लिए रामगढ़ से मैं धर्मेंद्र पटेल।
यू पी के बुलंदशहर से बीजेपी सांसद सह झारखंड प्रभारी डॉक्टर भोला सिंह और पूर्व मंत्री अमर बावरी झरिया के कुसुंडा पहुंचे, जहां दोनों दिग्गजों ने आर के माइनिंग माइंस से हो रहे कोयला प्रोडक्शन का जायजा लिया। कोयला उत्पादन में आ रही भौगोलिक बाधा को लेकर निदेशक शशि सिंह चिंतित दिखे। बीजेपी के दिग्गजों ने झारखंड सरकार पर भ्रष्टाचार और लूट का आरोप लगाया।
माननीय मुख्यमंत्री से लेकर के उनका पूरा कुनबा अवैध माइनिंग से लेकर के अवैध भ्रष्टाचार में पूरी तरह से संलिप्त है। सिर्फ कोयला ही नहीं जो यहाँ के प्राकृतिक संसाधन है। और पहली बार है कि कोई सरकार कोई भ्रष्टाचारी अफसर और उसके कारनामों को छिपाने के लिए लाखों रुपया खर्च के जो झारखंड को बर्बाद करने का काम किया है, उसको बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट से बड़े बड़े वकीलों को ला करके जो जनता का पैसा है उससे दे करके बचाने का काम कर रहे हैं।